तो आज जो हम golang के रिगार्डिंग प्रोजेक्ट कवर करने वाले हैं वो है ecommerce वेबसाइट। जिन लोगों को ecommerce वेबसाइट नहीं पता है तो उनके लिए मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ecommerce वेबसाइट वो होती है जिन जिसके अंदर बेसिकली हम जो है कोई भी प्रोडक्ट को ऑनलाइन सेल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप ये खुद का एक बिल्कुल छोटा सा एप्लीकेशन जो है वो बनाना चाहते हैं, क्योंकि इसके अंदर कुछ कंपोनेंट्स हैं जो मैं मिस आउट कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर एक आप बेसिक लेवल का ecommerce वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो उसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं, कैसे फ्लो चलता है, तो मैं आप लोगों को ये पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को पूरा अंत तक देख लेना। तो हम यूज़र फ्लो से स्टार्ट करते हैं कि यूज़र की जो जर्नी होती है वो कैसी होती है, उसको क्या कुछ दिखता है, क्या कुछ नहीं दिखता, तो वो हम पूरा अभी डायग्रामेटिकली जो है वो चेक करेंगे। तो एक यूज़र आया, यूज़र को क्या दिखेगा बेसिकली, वो साइन अप कर सकता है, वो क्या लिस्ट कर सकता है, मतलब प्रोडक्ट्स को देख सकता है, सर्च कर सकता है कोई भी प्रोडक्ट को। अगर मैं एग्जांपल दूं आप लोगों को, आप लोगों ने क्या किया, अमेज़न का एप्लीकेशन जो है वो अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया, ठीक है। तो उसके बाद आप क्या है, अब ऐसा तो नहीं है कि वो साइन अप पे आपको रिजेक्ट रखता है कि नहीं नहीं भाई साहब साइन अप करो, साइन अप करो, नहीं, वो आपको क्या दिखाता है, प्रोडक्ट्स की लिस्टिंग दिखाता है, सर्च करने का मौका देता है कि आप अपने प्रोडक्ट्स को यहाँ पे सर्च कर सकते हो, आप कोई भी प्रोडक्ट देख सकते हो। अगर आप लोगों को कोई प्रोडक्ट पसंद आता है देन उसके बाद आपको साइन अप प्रोसेस जो है वो करना पड़ेगा, क्योंकि वो मैंडेटरी है। उसी के बाद पता चलेगा ना कि आपका एड्रेस कहाँ पे है, आपको जो ऑर्डर मंगवाना है वो कहाँ पे डिलीवर हो, ठीक है। तो उसके बाद क्या है, यहाँ पे वही है, view products, search products and उसके बाद साइन अप। जैसे ही यूजर ने साइन अप कंप्लीट किया, साइन अप करने के बाद वो कहाँ जाएगा, लॉगिन स्क्रीन पे। लॉगिन करने के बाद हम यहाँ पे क्या, मतलब मैं आपको साइन अप का थोड़ा सा इन डेप्थ है जो वो बता देता हूँ। हम जो साइन अप क्रिएट करेंगे उसमें हम ईमेल भी वेरीफाई करेंगे। हम क्या करेंगे, एक ओटीपी जनरेट करेंगे उस ईमेल के कॉरस्पॉन्डिंग, एंड वो, वो ओटीपी कहाँ पे जाएगा, यूज़र की ईमेल पे जाएगा। एंड उसके बाद वो जैसे ही ओटीपी फिल करेगा देन हम उसको बोलेंगे कि या you are now verified and अभी आप हमारे सिस्टम के अंदर जाके कोई भी प्रोडक्ट को बाय कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक प्लस पॉइंट रहेगा हमारा यहाँ पे कि हम एक थर्ड पार्टी इंटीग्रेट करेंगे अपने ecommerce प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है गाइस। आप लोगों के लिए ये एक बेनिफिट हो जाएगा। उसके बाद क्या है, यहाँ पे हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन के लिए ईमेल जैसे पासवर्ड हम एंटर करते हैं, ठीक है, तो वो प्रोसेस यहाँ पे रहेगा। इसमें हम JWT जो है वो इम्प्लीमेंट करेंगे कि विदाउट JWT अगर टोकन नहीं आ रहा है तो हम उस यूज़र को बोलेंगे भाई यू आर नॉट ऑथेंटिक, मतलब यू आर नॉट ऑथराइज्ड, तो आपको क्या करना पड़ेगा, लॉगिन प्रोसेस है जो वो आ, करना पड़ेगा, उससे आपको टोकन मिलेगा। देन आप टोकन पास करोगे, देन हम उसको अलाउ करेंगे कि भाई तू प्रोडक्ट जो है वो अपनी कार्ट में ऐड कर सकता है।
उसके बाद अब एक यूज़र होगा, जो प्रोडक्ट लिस्ट हो रहे हैं वो मतलब किसी यूज़र ने किए होंगे, ऑब्वियसली बात है। तो हमने यहाँ पे उसको वही एक आ, मौका दिया है कि ऐड प्रोडक्ट, कि अगर कोई तुम नया प्रोडक्ट जो है वो ऐड ऑन करना चाहते हो तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट मतलब वो क्या कर सकता है, कोई भी प्रोडक्ट को ऐड कर सकता है अपनी कार्ट में। कार्ट क्या होती है, जिस जिसको हम बोलते हैं एक टोकरी, जिसके अंदर हम सारा सामान भर लेते हैं। अब अगर सारे बंदे मॉल जाते हैं, ठीक है, तो हम क्या करते हैं वहाँ पे एक टोकरी उठाते हैं और सारा माल जो है उसमें भर लेते हैं और एंड में जाके उसको चेकआउट करा देते हैं। तो वही होता है कार्ट। अब उसमें कार्ट में क्या है, मतलब अब मैं मॉल गया, मैंने मॉल में कार्ट उठाया, मैंने पहले सामान भर लिया, तो मैंने अपनी जेब चेक की, मैं कहा मेरी जेब में तो यार बहुत कम पैसे हैं, तो इतने में तो मेरा होगा नहीं, तो मैं क्या करता हूँ उस कार्ट में से कोई चीज़ें जो है रिमूव कर देता हूँ। तो वही है, तो मैं पहले क्या करता हूँ उसमें से जो मैंडेटरी सामान है मैं चेक करता हूँ, लिस्ट करता हूँ कार्ट को। लिस्ट किया, लिस्ट करने के बाद मेरे को लगा यार नहीं ये वाला सामान तो मैं नहीं बाय करूँगा क्योंकि यार मेरे पास तो ढाई सौ रुपये है, तो इतना ये तो ये पहले ही हज़ार रुपये की चीज़ें मैं कैसे बाय कर लूँगा। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे रिमूव करूँगा आइटम्स को, ठीक है। तो एक तो ये हो गया कार्ट वाला फ्लो। अगर मेरा सारा सामान फुलफिल है, मान लो मैंने दो हज़ार की शॉपिंग कर ली और मेरे पास दो हज़ार रुपये भी हैं भी, जो कि नहीं है मतलब हैं भी, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे अपना एड्रेस ऐड करूँगा। एड्रेस ऐड करने के बाद उसको एडिट भी कर सकता हूँ, डिलीट भी कर सकता हूँ। अब मान लो मैं कोई एक्स वाई जेड प्लेस पे रहता था, ठीक है, और उसके बाद मैं ए बी सी प्लेस पे मूव ऑन हो गया, तो अब एक्स वाई जेड पे थोड़ी मैं सामान मंगाऊंगा, तो मैं क्या कर सकता हूँ उसको एडिट भी कर सकता हूँ, उसको डिलीट भी कर सकता हूँ। डिलीट करके मेरे को क्या करना पड़ेगा, न्यू एड्रेस जो है वो बनाना पड़ेगा। उसके बाद मैंने एड्रेस भी बता दिया, मैंने लिस्ट भी करके बोल दिया हाँ भाई मैं ढाई सौ रुपये का सामान ही जो वो खरीदूंगा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, चेकआउट करूँगा। चेकआउट में क्या होता है, पैसे देने होते हैं आपको। तो चेकआउट करते समय मतलब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपने backend के अंदर हम कोई पेमेंट गेटवे जो है वो इंटीग्रेट नहीं करेंगे अभी के लिए। हम क्या करेंगे, इसमें एक फ्लैग ले लेंगे। जैसे ही यूज़र ने लिस्ट की हुई जो भी प्रोडक्ट्स हैं, मतलब कार्ड में जो प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, उनको जैसे ही वो चेकआउट के लिए बोलेगा तो हम उसका फ्लैग जो है वो ट्रू कर देंगे कि मतलब इस बंदे ने क्या कर लिया, चेकआउट कर लिया है। तो ये हम पूरा फ्लो जो है ecommerce के लिए कवर करने वाले हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को ये पूरा वीडियो जो है वो समझ में आ चुका होगा कि ecommerce के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, क्या कुछ मैंडेटरी कंपोनेंट्स होते हैं एंड क्या कुछ जो है हम छोड़ सकते हैं। तो ये बिल्कुल एक मैंडेटरी कंपोनेंट्स होते हैं अगर आप कोई ecommerce वेबसाइट जो है वो बनाना चाह रहे हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को ये समझ में आ चुका होगा। वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें, कमेंट करके बताएं कि आप लोगों को ये एक्सप्लेनेशन कैसा लगा। Subscribe कर दें गाइस चैनल को प्लीज़, एंड अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कर दें इस वीडियो को ताकि वो भी जान सकें कि ecommerce वेबसाइट के अंदर क्या होता है। Thank you for watching guys, have a nice day. जय श्री राम।